हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे वन रैंक वन पेंशन की जो है इंस्टॉलमेंट को लेकर। दोस्तों अभी भी बहुत सारे लोगों को जो इश्यूज आ रहा है, कई लोगों को जो है वन रैंक वन पेंशन की जो है डायरेक्ट तीसरी किश्त मिली है, कई लोगों को दोस्तों वन रैंक वन पेंशन की जो है पहली और दूसरी किश्त मिली नहीं है, और कई लोगों को दोस्तों जो है अभी तक जो है वन रैंक वन पेंशन की जो है तीसरी किश्त भी नहीं मिली है। तो दोस्तों बहुत ज़्यादा जो है केओस चल रहा है और इसका दोस्तों इन सब प्रॉब्लम का एक ही सोल्यूशन है। इसके लिए आपको जो है ग्रीवेंस डालना पड़ेगा, क्योंकि कई पेंशनर्स के मैसेज आ रहे हैं कि उनको सिर्फ और सिर्फ थर्ड किश्त मिली है, फर्स्ट और सेकंड नहीं मिली। तो थर्ड किश्त मिली है तो उसमें क्या है, क्यों मिली है थर्ड किश्त? और जिनको थर्ड किश्त नहीं मिली उसका एक रीज़न तो हमने वैसे बात किया कि जिनका अभी अभी Sparsh में माइग्रेशन हुआ है उनका थर्ड किश्त लेट हो सकता है, लेकिन जिनका ऑलरेडी माइग्रेशन हो चुका है उनका लेट हुआ है या उनको नहीं मिली है, तो वैसे तो बोला गया है कि जो वन रैंक वन पेंशन की जो तीसरी किश्त है वो आपको जो है तीस नवंबर तक मिल जाएगी। तो अभी है टाइम, बट स्टिल दोस्तों सेफ पर्पज़ के लिए आप इसको जो है सीपी ग्राम में अपना ग्रीवेंस डाल दें, जिससे कि आपको जो है टाइमली इस पे जो है अपडेट मिल जाए, टाइमली आपको जो है इस पे सॉल्यूशन मिल जाए। दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये है दोस्तों कि कई पेंशनर्स की जो है एक्सटेंडेड पेंशन जो है, जो हमने पहले ही बात की थी, जो कि बीस परसेंट एक्स्ट्रा मिलती है जब आप एट्टी ईयर्स के हो जाते हैं, वो दोस्तों जो है नहीं मिल रही है और उनको नॉर्मल पेंशन मिल रहा है। इसका भी अगर जब हमने देखा कि क्यों नहीं मिल रहा, तो अगेन दोस्तों वही Sparsh का है। अगर Sparsh में आपका डेटा अपडेटेड नहीं है तो चाहे वो दोस्तों लाइफ सर्टिफिकेट है, चाहे आपका जो है पेंशन है, चाहे आपका टीडीएस है, वो सब के सब जो है इससे रिलेटेड है। और लोगों को प्रॉब्लम यही आ रही है क्योंकि अब जहाँ पे एक्सटेंडेड पेंशन की बात करें तो एक्सटेंडेड पेंशन आपका एटी इयर्स जैसे ही आप कंप्लीट करते हैं तो आपको ऑटोमेटिकली मिलना शुरू हो जाता है। अब वो एटी इयर्स कंप्लीट करेंगे, इसका मतलब आपका डेट ऑफ बर्थ होगा वहाँ पे। अगर वो डेट ऑफ बर्थ ही गलत लिखा हुआ है तो आप चाहे कुछ भी कर लें, आपको जो है एक्सटेंडेड पेंशन नहीं मिलेगी। बैंक में जो है बैंक के एम्प्लॉयज़ इसको मेक श्योर करते थे कि ये प्रॉपरली हो जाए, लेकिन क्योंकि अब Sparsh में सब कुछ ऑटोमेटिक है और आपके पास आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड है जिसके थ्रू आपको करना है, तो दोस्तों इसको आपने खुद ही अपने आप करना है।
नहीं होता किसी से आप हेल्प ले सकते हैं, लेकिन जो भी डेटा है वो आपने अपडेट करना है। आपकी एक्सटेंडेड पेंशन नहीं मिल रही है, आपकी जो है लाइफ सर्टिफिकेट रिजेक्ट हो रहा है, वो सब आपके हाथ में है। कुछ एक्सट्रीम केस में जहाँ पे सच में कुछ टेक्निकल इश्यूज़ आ रहे हैं, और टेक्निकल इश्यूज़ भी फिर आपके डेटा से रिलेटेड है। अगर आपका डेटा आपके स्पर्श में प्रॉपर नहीं है तो जो वहाँ से मैच करने के लिए आ रहा है, जो आपके आधार में अलग डेटा है, स्पर्श में अलग डेटा है, तो डेफिनेटली वो रिजेक्ट होगा। तो इसलिए दोस्तों डेटा डेटा डेटा, यानी कि जो भी आपके पास डेटा है, जो भी आपकी सर्विस बुक में आपकी एंट्री है, वो और जो यहाँ पे है स्पर्श में एंट्री है, वो दोनों के दोनों सेम होने चाहिए। तो दोस्तों ये सब आज के इम्पोर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए, स्पर्श पेंशनर के लिए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। Thank you for watching this video.